नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel S K Agritech में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में ना हम बात करने वाले हैं गेहूं के अंदर पोटास के महत्व के बारे में। आज की इस वीडियो में ना मैं आपको कम्प्लीटली बताऊंगा कि आपको पोटास कितनी मात्रा में डालना चाहिए, गेहूं के अंदर कब डालना चाहिए और क्या-क्या वो काम करता है। दोस्तों, कल मैंने एक वीडियो बनाई और उस पर मैंने एक सवाल किया था कि आपने अपनी गेहूं के अंदर क्या डाला है, एनपीके डाला है या डीएपी डाला है। तो मुझे बहुत सारे आप व्यूअर्स की तरफ से कमेंट आ रहे हैं उस पर कि बहुत सारे तो बोल रहे हैं कि हमने एनपीके डाल दिया। तो जिन किसान भाइयों ने एनपीके का प्रयोग कर लिया है उनको अब ज़्यादा कुछ प्रयोग करने की ज़रूरत नहीं है, गेहूं में केवल यूरिया डालना है। और उसके बाद में जब बालियां निकलते का समय आता है या फुटाव का समय चल रहा होता है, चालीस पचास दिन की फसल हो जाती है, उस टाइम पर आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना पड़ेगा। जिन किसान भाइयों ने एनपीके डाल दिया है कि पत्तियाँ जो होती हैं गेहूँ की, उनके बीच में लाल कलर की लाइनिंग ना पड़ जाए। बीच में पत्तियों के बीच में लाल कलर की अगर लाइनिंग पड़ना स्टार्ट हो जाती है, हल्के लाल कलर में गेहूं पीले पड़ना शुरू हो जाते हैं, तो वो जिंक की कमी होती है। तो उस टाइम पर आपको अपनी गेहूं में जिंक ज़रूरी डालना है, ठीक है ना। अगर वो होता है तो, अगर ऐसा पीलापन लाल कलर की लाइनिंग नहीं आती है तो आप नहीं भी डाल सकते, क्यों खर्चा बढ़ाओगे गेहूँ के अंदर। बाकी अगर आपने बोवनी के समय एनपीके डाल दिया तो अब उसमें यूरिया डाल दीजिए। यूरिया कैसे डालना है, क्या करना है, मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है, तो आप देख लीजिए चैनल पर जाकर और आपको पता चल जाएगा कि यूरिया कितनी मात्रा चाहिए गेहूं में और कितनी बार कैसे डालना है, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। लेकिन बात उन किसान भाइयों की आ रही है जिन्होंने डीएपी का प्रयोग किया है और डीएपी के साथ में उन्होंने एमओपी भी नहीं मिलाया। तो डीएपी अगर सिंगल आपने खेत में गेहूं की बोवनी के टाइम पर डाल दिया तो अब आप में आप जो उसमें डाल दिया तो वो अठारह छियालीस नाइट्रोजन फास्फोरस है, उसके अंदर पोटास तो है ही नहीं। और पोटास एक ऐसी चीज़ है किसान भाइयों, आप यकीन करो या ना करो, गेहूं की फसल को शुरुआत से लेकर एंड तक, जब आपने गेहूं की बोवनी की, बोवनी से लेकर लास्ट तक पोटास थोड़ा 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 फसल को ज़रूरत पड़ती रहती है। ऐसा नहीं है कि पोटास आपने डाल दिया और एक ही दम यूरिया के जैसे झट फटाफट मिल जाएगा और फटाफट रिजल्ट देगा, नहीं। पोटास का रिजल्ट आपको फसल के बाहरी त्वचा पर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन पोटास काम क्या करता है वो मैं बताता हूँ। देखिए, जैसे आपने शुरुआत में पोटास डाल दिया अपनी फसल को, बोवनी के टाइम पर ही डाल दिया, तो पौधा अंकुरित होगा। अंकुरित होते ही जैसे ही उसकी मेन जड़ विकसित होगी, पोटास मिलना उसको शुरू हो जाएगा। तो पोटास क्या करेगा, पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाएगा। पौधे के जो पत्ते की जो बाहर की किनारे होती है वो अगर सूखने लग जाती है तो वो पोटास की कमी होती है, तो वो नहीं होने देगा। उसके अलावा बहुत सारे किसान भाइयों के शुरुआत में गेहूं के पीलापन की शिकायत आ जाती है, वो नहीं होने देगा। पौधे में अच्छा फुटाव लाएगा, अच्छी कल्लों की संख्या बढ़ाएगा और लास्ट में जब बालियां निकलेगी तो बालियों की लंबाई भी बढ़ाता है। बालियों के अंदर जो दाना भराव होता है, जो सबसे मेन पॉइंट होता है, दाना भराव अच्छे से करवाता है, दाना चमकदार बनाता है, दाना वजनदार बनाता है।
तो पोटास बहुत सारा काम करता है। पोटास का ऐसे यूरिया के जैसे नज़र नहीं आता है, मतलब ऊपर की और पोटास डाल दिया तो एकदम से फसल ऐसी हो गई, नहीं, ऐसा आपको यूरिया में दिखता है, वैसा पोटास में नहीं दिखेगा। लेकिन पोटास बहुत ज़रूरी है, आपको डालना ही है। तो जिन किसान भाइयों ने डीएपी का प्रयोग किया है उनको अब क्या करना है, उनको देखिए यहाँ पर एक काम करना है, आपको 20 किलो पोटास का कट्टा ले लेना है बाज़ार से और अपनी गेहूं की फसल में उसको डालना है। अगर आपने शुरुआत में एनपीके नहीं डाला है तो, अगर डीएपी डाला है तभी डालना है, एनपीके डाल दिया है अब कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ यूरिया डालना है। लेकिन जिन किसान भाइयों ने डीएपी का प्रयोग किया है वो किसान भाई 20 किलो का कट्टा ले, उसको रेत में मिलाना है, अदर किसी भी चीज़ के साथ में नहीं मिलाना है। और गेहूं के अंदर आपको भुरकाव कर देना है, उसको छिड़क देना है पानी लगाने से पहले और शाम के टाइम पर, ताकि रात को जब ओस गिरेगी तो वह पत्तों से हटकर ज़मीन पर पहुंच जाएगा और जड़ों के द्वारा फसल को मिलना शुरू हो जाएगा। पोटास धीरे धीरे कार्य करता है और समय रहते आप इसको डाल दीजिए, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। अन्यथा आपकी फसल कमज़ोर रहेगी, पैदावार में भी पीछे रहेगी, क्योंकि पोटास ही एक ऐसा तत्व है जो पैदावार बढ़ाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपके सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिल गए होंगे। तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।